हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? Good morning friends, I hope आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स एक बार फिर से आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल Gyan Ruchi में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स आज हम चलते हैं मॉर्निंग वॉक पे और मॉर्निंग वॉक पे हम कहाँ जा रहे हैं आप सभी लोग हमारे साथ बने रहिएगा। आज हम आपको बहुत सुंदर सुंदर प्लांट दिखाएंगे, तो आप सभी लोग हमारे वीडियो को वॉच जरूर करिएगा। फ्रेंड्स आज मैंने बहुत लंबा वीडियो नहीं बनाया है, बहुत छोटा सा वीडियो बनाया है, तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारी वीडियो को पूरा जरूर वॉच करिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। चैनल पर अगर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस करिए। तो फ्रेंड्स चलिए चलते हैं मॉर्निंग वॉक पे।
तो फ्रेंड्स ये देखिए सुबह के साढ़े पाँच बजे हैं और मैं मॉर्निंग वॉक पे कहाँ जाऊंगी। आप सभी लोग देखिए कि हम अपनी छत पे मॉर्निंग वॉक करेंगे, हम कहीं बाहर नहीं जा रहे हैं, हम अपनी छत पे आए हुए हैं। और देखिए कितनी बढ़िया हवा चल रही है यहाँ पर और आपको बहुत सुंदर सुंदर हरे हरे प्लांट हम आपको दिखा रहे हैं, फ्लावर लगे हुए हैं। देखिए कितनी बढ़िया हवा चल रही है, बड़ा अच्छा मौसम है, सुहावना मौसम है और चिड़िया चिड़ियों की चूं चूं सुनना बड़ा अच्छा लग रहा है सुनकर, चिड़िया चहक रही हैं। तो आप फ्रेंड्स देखिए कितना बढ़िया मौसम है और बारिश का मौसम है, इस वजह से देखिए प्लांट भी बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, हरे भरे हैं, दिखाई दे रहे हैं, कितने जानदार हमारे पौधे दिखाई दे रहे हैं। तो हम आपको सबसे पहले अपनी छत पे लेके आए हैं, मॉर्निंग वॉक कर रहे हैं, यहीं हम टहल रहे हैं और आपके लिए वीडियो भी शूट कर रहे हैं फ्रेंड्स। तो आप सभी लोग एंजॉय करिए और अभी हम आपको बहुत सुंदर सुंदर गार्डन दिखाएंगे और भी प्लांट हैं हैं जो हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो आप सभी लोग वीडियो को देखते रहिए, वीडियो को पूरा वॉच करिए फ्रेंड्स। तो ये देखिए हम आपको अपनी छत का पूरा मुआयना करा रहे हैं, अपनी छत के गार्डन को दिखा रहे हैं और हम आपको ऊपर बादल का भी सीन दिखा रहे हैं। देखिए अभी सूरज भी नहीं निकले हैं और बहुत सुहावना मौसम है, एकदम भीनी भीनी सी सुबह है, ठंडा ठंडा मौसम है, बहुत अच्छा लग रहा है। तो आप सब लोग देखिए ये मैंने बादलों की थोड़ी सी वीडियो शूट की है, तो आप देखिए कि कितना अच्छा मौसम है, कितना अच्छा लग रहा है। सुबह के साढ़े पाँच बजे हुए हैं और चारों तरफ सन्नाटा है, तो इसलिए बहुत ही ज़्यादा दिल को खुश कर देने वाला मौसम बना हुआ है फ्रेंड्स। देखिए हम आपको अभी बाहर भी ले चलेंगे और बड़े-बड़े प्लांट भी दिखाएंगे फ्रेंड्स। ये हमारे घर के बाहर का एरिया है और देखिए माहौल कितना शांत है, सिर्फ चिड़ियों की चहक ही सुनाई दे रही है और पूरी तरह सन्नाटा है, बहुत कम लोग दिखाई दे रहे हैं अभी। तो ये देखिए आप लोग कितना अच्छा लग रहा है, बिल्कुल सन्नाटा है, कोई छत पे भी नहीं दिख रहा है।
ये देखिए हम आपको बहुत सुंदर गार्डन दिखा रहे हैं। ये गार्डन आंगन में बना हुआ है। ये हमने छत से शूट किया है फ्रेंड्स। तो आप देखिए कितना मक्का लगा हुआ है और ये हमारे घर के बाहर की सीन है। ये पार्क का सीन है जहाँ पर बड़े बड़े कनेर के प्लांट लगे हुए हैं। ये देखिए बहुत सारा फूल इस पे आया हुआ है। येलो कलर का कनेर है फ्रेंड्स। ये देखिए छूल का पेड़ है फ्रेंड्स। ये बहुत बड़ा पेड़ है, इसके पत्ते बहुत बड़े बड़े से होते हैं। आप इस पे खाना भी खा सकते हैं, इतना बड़ा पत्ता होता है इसका। फ्रेंड्स ये बहुत अच्छा प्लांट है। तो ये देखिए कितना बड़ा प्लांट ये होता है। और ये देखिए पूरा मौसम सुहाना सुहाना सा लग रहा है। ये हमारी चाची हैं जो योगा कर रही हैं छत के ऊपर। आप देखिए बिल्कुल सन्नाटा है और ये सीन बहुत अच्छा लग रहा है। आप देखिए सूरज की लाली तो छाई हुई है, पर अभी सूर्यदेव ने दर्शन नहीं दिए हैं क्योंकि अभी उनके निकलने का टाइम नहीं हुआ है। अभी तो साढ़े पाँच बज गया है, पौने छः का टाइम हो चुका है, तो अभी इतनी जल्दी सूर्यदेव नहीं आएंगे। तो आपने देखा कि कितना बढ़िया सीन होता है सुबह सुबह का। सुबह हमें जल्दी ही उठना चाहिए ताकि हम ये सीन देख सकें अपनी आंखों से। इस सीन का नज़ारा कुछ अलग ही होता है। इस सीन को देखकर, सुबह सुबह ये सीन देखकर दिल बहुत खुश हो जाता है। फ्रेंड्स, हम मॉर्निंग वॉक करके आ चुके हैं और अब हम सब्जी काट रहे हैं क्योंकि हमें टिफ़िन भी बनाना है। हस्बैंड हमारे ऑफिस जाएंगे तो उनके लिए हमें टिफ़िन बनाना है, तो इसीलिए हम जल्दी जल्दी कर रहे हैं। और मैंने झाड़ू पोछा सब मैंने सुबह कर लिया है। उसके बाद हम सब्जी काट रहे हैं। सब्जी हम पहले काटेंगे, उसके बाद हम नहाने जाएंगे। सब्जी हम इसलिए पहले काट रहे हैं फ्रेंड्स क्योंकि हमें बहुत जल्दी टिफ़िन बनाना रहेगा, नहीं तो फिर लेट हो जाएगा। तो इसलिए हम पहले सब्जी काटेंगे, उसके बाद नहाएंगे। फ्रेंड्स, ये हम हमारी सब्जी कट गई है और हम नहा चुके हैं। नहाना धोना भी हमारा हो गया है। नहाने के बाद हमने सब्जी को छौंक दिया है। सब्जी हमारी पक रही है। सब्जी पकने के बाद हम आटा गूँथ लेंगे। फ्रेंड्स, सब हस्बैंड हमारे रेडी हो रहे हैं ऑफिस जाने के लिए, तो इधर ये इनकी तैयारी होगी, तब तक उधर हमारा खाना बन जाएगा, नाश्ता हमारा बन जाएगा। तो ये हम आटा गूँथ रहे हैं और आटा गूँथने के बाद हम फटाफट टिफ़िन बना देंगे और इनको नाश्ता कराएंगे। उसके बाद हम पूरा दिन फ्री हैं। दोपहर में फिर हमें खाना बनाना रहेगा। तो अभी हमारा सुबह का काम निपट रहा है। जल्दी जल्दी हम इसको निपटा रहे हैं क्योंकि सुबह हमें बहुत जल्दी रहती है और सुबह अगर लेट हो जाता है तो पूरा दिन मेरा मूड ख़राब रहता है, क्योंकि अगर ये टिफ़िन नहीं ले जाते हैं तो पूरा दिन मुझे अच्छा नहीं लगता है। इसीलिए हमें बहुत जल्दी जल्दी सुबह सुबह करना होता है कि हम लेट ना हो पाए फ्रेंड्स। तो ये मैंने आटा भी गूँथ लिया है और अब जल्दी से इनके लिए टिफ़िन बनाना है। टिफ़िन बना के बांध देंगे और ये ऑफिस चले जाएंगे।